दोस्तों अभी अभी की बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही बिहार बोर्ड की तरफ से। जी हाँ फ्रेंड, मैट्रिक का रिजल्ट है जो कि कब आने जा रहा है दोस्तों, आज है हो चुका है दो अप्रैल और दो अप्रैल को दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट आपको निकल के आ रही है कि आपका है जो कि बिहार बोर्ड कार्यालय में अभी अभी है जो कि बिहार बोर्ड का जो टॉपर्स घोषित किए गए हैं उनका है जो कि इंटरव्यू चल रहा है। दोस्तों आपका है जो कि कब रिजल्ट आने जा रहा है। दोस्तों बहुत सी यूट्यूब पर आप वीडियो देखेंगे कि आज आपका रिजल्ट आने जा रहा है, तो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आज आपका है जो कि रिजल्ट नहीं आएगा और आपका रिजल्ट है जो कि कब आने जा रहा है। आपको 100 परसेंट सच्ची खबर आपको इस वीडियो के माध्यम से हम बताने वाले हैं। तो दोस्तों आप लोग है जो कि सारा वीडियो देखे होंगे आप लोगों को, तो आप लोग इस वीडियो को भी आप लोग देख लीजिएगा और आपको इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आपको हंड्रेड परसेंट ही है जो कि भरोसा देते हैं कि आपको सही जानकारी आपको मिल जाएगा कि कौन से डेट में आपका है जो कि मैट्रिक का रिजल्ट जारी होने जा रहा है। तो वीडियो को अंत तक जरूर से देखिएगा दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो आपने दोस्तों के पास में शेयर कीजिएगा और लाइक जरूर से कीजिएगा। और दोस्तों इसी तरह का लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखना चाहते हैं बिहार बोर्ड की तरफ से जो भी अपडेट आए सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों वीडियो के नीचे जाएं और रेड कलर का सब्सक्राइब बटन उसको दबाकर चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके बगल के बेल घंटी को दबा लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं अपनी खबर की ओर। दोस्तों हेडिंग में आप लोग देख सकते हैं दो छात्राएं बिहार बोर्ड में साक्षात्कार के लिए पटना रवाना। जी हाँ फ्रेंड, आपको हम सबसे पहले दिखा देते हैं आपको प्रूफ के लिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हिंदुस्तान न्यूज का दोस्तों ये आपको खबर है, ये आपको छः नंबर पेज में आपको देखने को मिल जाएगा। पटना शुक्रवार दो अप्रैल 2021 का ये डेट में दोस्तों आपको यहाँ पर प्रकाशित किया गया, आज ही का खबर है दोस्तों। चलिए हम पूरी डिटेल में जान लेते हैं दोस्तों कि कब आपका रिजल्ट आने जा रहा है और कितने बजे आपका रिजल्ट आएगा। और यहाँ पर टॉपर्स जो है उनका यहाँ पर साक्षात्कार है जो कि चल रहा है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इलाके में खुशी। यहाँ पर देखिए जो भी छात्र यहाँ पर टॉपर्स घोषित किए गए उनको है जो कि साक्षात्कार चल रहा है, यानी कि इंटरव्यू चल रहा है। देख सकते हैं यहाँ पर प्रखंड के दो छात्राओं को बिहार बोर्ड के आने वाले मैट्रिक के संभावित रिजल्ट में टॉप टेन में शामिल होने की संभावना जताई जा रही है, क्योंकि गुरुवार को विद्यालय के शिक्षकों को फोन कर दोनों छात्राओं को साक्षात्कार के लिए यानी कि इंटरव्यू के लिए बिहार बोर्ड द्वारा पटना बुलाया गया। यानी कि दोस्तों आज है दो अप्रैल, यानी कि दो अप्रैल को यहाँ पर आपको बिहार बोर्ड के द्वारा जो संभावित यहाँ पर देखिए जो टॉपर्स में शामिल हुए हैं उनका है जो कि यहाँ पर टॉपर्स का आज साक्षात्कार लिया जाएगा, यानी कि इंटरव्यू लिया जाएगा। और ये बिहार बोर्ड के कार्यालय में आपको यहाँ पर लिया जा रहा है। देखिए आपको यहाँ पर आगे बताया गया साक्षात्कार दो अप्रैल को होना है और जिन छात्रों का साक्षात्कार के लिए बुलाया गया उनमें से एक उत्क्रमित हाई स्कूल रामगढ़ की मैट्रिक की ये छात्रा है, परीक्षार्थी है। और यहाँ पर रामगढ़ निवासी अनिल शाह की पुत्री संजीवनी कुमारी है। छात्रा के पिता मिडिल स्कूल पिपरा में शिक्षक है। वही दूसरी छात्रा सुबही निवासी कमलेश कुमार सिंह की पुत्री खुशबू कुमारी, इसे भी पटना बुलाए जाने पर टॉप टेन में शामिल होने की चर्चाएं हैं। दोनों छात्राएं के परिजनों ने बताया कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति में ऐसे स्कूल से फोन आया है, यानी कि आपको यहाँ पर बिहार बोर्ड कार्यालय से फोन किया गया है। जो स्कूल में वहाँ पर जो छात्र वहाँ पर मैट्रिक के छात्र हैं जो स्कूल के, वो स्कूल में आपको टीचर को यहाँ पर फोन आया है कि दो अप्रैल को दस बजे से, देखिए दस बजे सुबह में इंटरव्यू के लिए आना है। ग्रामीण परिवेश से बोर्ड परीक्षा में टॉप टेन में शामिल होना प्रखंड के लिए गौरव की बात होगी। ग्रामीण परिवेश के बच्चे भी अब शहरी बच्चे शहरी क्षेत्र के बच्चों को टक्कर देने लगे हैं। दोनों छात्राओं को बुलाए जाने से स्थानीय लोगों में खुशी है और आगामी सात अप्रैल को मैट्रिक रिजल्ट आने की संभावना जताई जा रही है। दोनों छात्राएं इंटरव्यू के लिए पटना रवाना हो गई है। यानी कि दोस्तों आज है आपका दो अप्रैल और दो अप्रैल को यहाँ पर देखिए दस बजे से है जो कि यहाँ पर जो भी संभावित टॉपर्स है मैट्रिक का उनका है जो कि साक्षात्कार लिया जा रहा है दस बजे से। और यहाँ पर आपको देखिए आगामी आपका सात अप्रैल को मैट्रिक रिजल्ट आने की संभावना जताई जा रही है। यानी कि दोस्तों आज है जो कि हंड्रेड परसेंट आपका है जो कि रिजल्ट नहीं आने जा रहा है। तो आप लोगों के यहाँ पर जो भी लास्ट तक वीडियो देखे होंगे उन्हीं को पता चलेगा, और नहीं तो जो भी छात्र यहाँ पर बीच में छोड़ कर चल गए होंगे तो आप लोग दूसरा दूसरा वीडियो देखेंगे और यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर पता चलेगा कि आज ही रिजल्ट आ रहा है। लेकिन दोस्तों ऐसा बात नहीं है कि आज आपका यहाँ पर रिजल्ट नहीं आ रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं और ये आज का न्यूज़ पेपर में दोस्तों प्रकाशित किया गया है कि सात अप्रैल को ये मैट्रिक का रिजल्ट है जो कि आने की संभावना जताई जा रही है। आपको यहाँ पर देखिए सात को आपको संभावना जताई जा रही है, सात से पहले भी आपको यहाँ पर रिजल्ट है जो कि जारी हो सकता है। तो आप लोगों का यहाँ पर दो तारीख है, आज आपका है जो कि टॉपर्स का इंटरव्यू चल रहा है दोस्तों। अगले कुछ ही घंटों में यानी कि आपको 48 से बहत्तर घंटों में यानी कि एक से दो दिनों के अंदर में दोस्तों आपका है जो कि रिजल्ट है जो कि आ सकता है। ये संभावित तिथि है, ये आपको कंफर्म नहीं है, बिहार बोर्ड की तरफ से कोई भी डेट नहीं अनाउंस किया गया। लेकिन दोस्तों ये बताया गया है कि बिहार बोर्ड के द्वारा अध्यक्ष जो आनंद किशोर उन्होंने बताया है कि आपका अप्रैल के प्रथम वीक में आने के प्रथम सप्ताह में रिजल्ट है जो कि जारी कर दिया जाएगा। सबसे पहले रिजल्ट कैसे चेक करना है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम अगले वीडियो में बता दूंगा कि कैसे आपको रिजल्ट चेक करना है, तो आप लोग जरूर से उस तरह का आप लोग चेक कीजिएगा, सबसे पहले अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे।